Hello my lovely friends, नमस्ते and welcome back to my channel.
So friend Rakshabandhan आने वाला है तो आज मैं आपके साथ Rakhi lookbook शेयर करूंगी। Rakshabandhan एक ऐसा फेस्टिवल है जिसमें भारी भरकम पहनने पे अच्छा नहीं लगता, हमें सिंपल एंड सोवर टाइप का आउटफिट चाहिए रहता है, but at the same time वो आउटफिट हमें stylish भी दिखाए एंड सबसे बड़ी बात हम उस आउटफिट में कंफर्टेबल फील करें। तो इन सारे पॉइंट्स को ध्यान में रख के ही मैंने ये lookbook रेडी किया है एंड I hope आप भी सब इस lookbook को एंजॉय करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की वीडियो की एंड वीडियो थोड़ी भी पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो फ्रेंड ये है मेरा पहला लुक जो बहुत ही सिंपल एंड सोवर टाइप का है। इसमें मैंने एक बहुत ही सिंपल एंड सूदिंग कलर वाला Kurta set वियर किया है। इसे मैंने स्टाइल किया है मेटल के बैंगल्स के साथ। आप सूट ध्यान से देखोगे तो उसमें बेबी पिंक कलर है, तो इसीलिए मैंने कंट्रास्ट क्रिएट करके मेटल्स के बेबी पिंक कलर के बैंगल्स लिए हैं। इयरिंग्स में मैंने बड़े-बड़े सिल्वर स्टड डाले हुए हैं। आप चाहें तो छोटी-छोटी झुमकियाँ भी पेयरअप कर सकते हैं, वो भी बहुत ही प्यारी लगेंगी। हेयर्स को भी मैंने ओपन रखा है, सिर्फ साइड पफ क्रिएट करके पिन लगाई है। तो ये लुक ऐसा है कि इसे आप घंटों वियर कर सकते हैं, आपको बिल्कुल भी अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा। कई बार होता है ना, Rakshabandhan हमें सुबह से लेकर शाम तक सेलिब्रेट करना होता है, तो अगर आपके साथ भी ऐसी सिचुएशन है तो आप कुछ इस तरह का lookbook क्रिएट कर सकते हैं। ये देखने में stylish भी लगता है and at the same time आप इसमें बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल फील करेंगे। ये जो आउटफिट है इसका फैब्रिक रेयॉन का है, तो आप बहुत ही कंफर्टेबल फील करेंगे। This is my second look and ये उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा जो Rakhi में थोड़ा सा कूल एंड कैजुअल टाइप का लुक चाहते हैं। इसमें मैंने एक ब्लैक कलर की बहुत ही प्यारी सी मिडी ड्रेस वियर की है। इस लुक को कंप्लीट किया है मैंने एक हैंड में वॉच लेके। इयरिंग्स में मैंने बड़े-बड़े पर्ल्स के हुप्स इयरिंग डाले हैं ताकि थोड़ा सा फेस्टिव वाइब मिले एंड सिंपल सी पोनी टेल बनाई है। तो अगर आप अपने लुक में थोड़ा सा वेस्टर्न का तड़का भी चाहती हैं तो इस तरह का lookbook क्रिएट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल एंड stylish लुक है। नेक्स्ट लुक कॉलेज गोइंग या ऑफिस गोइंग गर्ल के लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। कभी-कभी क्या होता है, Rakshabandhan के बाद तुरंत हमें कॉलेज जाना रहता है या ऑफिस जाना रहता है, तो उस टाइम आप कुछ इस तरह का लुक क्रिएट कर सकते हैं। मैंने यहाँ बहुत ही प्यारा सा एक काफ्तान वियर किया है एंड इसे पेयरअप किया है डेनिम के साथ। इयरिंग्स में मैंने हुप्स इयरिंग डाले हैं, आप चाहें तो जो चांद इयरिंग्स आते हैं वो भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये भी बहुत ही सिंपल एंड stylish लुक है college and office going girl के लिए। नेक्स्ट लुक में मैंने बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत लेवेंडर कलर का एक शरारा सेट वियर किया है। ये भी Rakshabandhan या किसी भी डे फंक्शन के लिए बहुत ही प्यारा आउटफिट है। ये आउटफिट मैंने Meesho से लिया था। मैं आपको जो भी आउटफिट दिखा रही हूँ या जो भी ज्वेलरी, उसकी डिटेल मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी।
आजकल लेवेंडर कलर काफ़ी ट्रेंड में है एंड किसी भी डे फ़ंक्शन के लिए मुझे भी बहुत ही अच्छा ऑप्शन लगता है। इसे मैंने सिल्वर नेकलेस के साथ पेयरअप किया है एंड कानों में मैंने बड़े बड़े सिल्वर स्टड डाले हैं एंड एक हाथ में मैंने वाइट स्टोन वाला ब्रेसलेट लिया है। तो इस तरह ये लुक काफ़ी सिंपल एंड सोवर टाइप का लग रहा है एंड आपको at the same time festive vibes भी दे रहा है। तो आप Rakshabandhan के लिए कुछ इस तरह का भी लुक क्रिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट लुक मैंने न्यूली मैरिड को ध्यान में रख के क्रिएट किया है, क्योंकि जो न्यूली मैरिड होती हैं, अगर वो लाइट कलर पहनती हैं तो उतना अच्छा नहीं लगता। तो उनको ध्यान में रख के मैंने red and dark blue colour का ये सूट वियर किया है। आप देख सकते हैं इसका जो कलर है आपको फेस्टिव वाइब तो दे ही रहा है, साथ ही न्यूली मैरिड के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसे मैंने स्टाइल किया है गोल्डन ज्वेलरी के साथ, माथे पे एक बिंदी लगाई है एंड हाथों में ऑफकोर्स चूड़ा वियर किया है, जिससे आपको एकदम जो न्यूली मैरिड वाली वाइब्स होती है ना वो मिलेगी। तो अगर आपकी नई नई शादी हुई है एंड आप साड़ी नहीं वियर करना चाहती तो कुछ इस तरह का लुक क्रिएट कर सकती हैं। आप किसी भी डार्क कलर के सूट के साथ ये लुक क्रिएट कर सकती हैं, बहुत ही प्यारा एंड सुंदर लगेगा and at the same time आपको काफ़ी कंफर्टेबल भी फील कराएगा एंड आपको दुल्हन वाली वाइब्स भी देगा। अगर आपको थोड़ा सा और बोल्ड लुक चाहिए तो आप गोल्डन नेकलेस भी वियर कर सकती हैं, बट मुझे पर्सनली फील होता है कि नेकलेस में स्पेशली जो हैवी नेकलेस होते हैं उसमें आप बहुत ही ज़्यादा देर तक कंफर्टेबल फील नहीं करेंगी। बट ये वाला जो लुक है इसमें आप कंफर्टेबल तो फील करेंगे एंड साथ ही साथ बहुत ही खूबसूरत भी लगेंगे। नेक्स्ट लुक मैंने बहुत ही सिंपल रखा है, ये मैंने टीनेजर गर्ल्स को ध्यान में रख के क्रिएट किया है। इसमें मैंने एक शॉर्ट अनारकली कुर्ती को ब्लू कलर के ट्राउज़र के साथ पेयर अप किया है। बहुत ही सिंपल सा लुक है ये। इयरिंग्स में मैंने छोटे-छोटे से गोल्डन कलर के हुक्स डाले हैं। आपको अगर बड़ी इयरिंग्स पसंद है तो आप बड़ी इयरिंग्स भी इसके साथ पेयर अप कर सकते हैं। तो ये लुक भी मुझे Rakshabandhan के हिसाब से काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप बहुत ही हैवी कुछ नहीं वियर करना चाहते, एकदम सिंपल एंड सोवर टाइप का लुक चाहते हैं, स्पेशली अगर आप टीनेजर गर्ल्स हैं, कॉलेज गोइंग गर्ल्स हैं या ऑफिस गोइंग गर्ल्स हैं, तो आप कुछ इस तरह का लुक क्रिएट कर सकते हैं। आप चाहें तो इसके साथ जींस को भी पेयर अप कर सकते हैं। एंड अगर आपको बड़ी बड़ी इयरिंग्स पसंद है तो कानों में बड़ी बड़ी इयरिंग्स डालिए, स्पेशली जो चांद इयरिंग्स आती हैं, तो उससे आपको फेस्टिव वाइब्स भी मिलेगा। तो फ्रेंड ये था मेरा last look book. I hope मैंने आपको जितने भी लुक बुक क्रिएट किए हैं वो सारे पसंद आए होंगे। तो फ्रेंड यही थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने सारे एज ग्रुप को ध्यान में रख के ये लुक बुक क्रिएट किया है। चाहे आप टीनेजर गर्ल्स हो, कॉलेज गोइंग गर्ल्स हो, ऑफिस गोइंग गर्ल्स हो, या अगर आपकी न्यूली न्यूली मैरिड हुई है, या अगर आपकी शादी को काफ़ी टाइम भी हो चुका है, तो सबको ध्यान में रख के मैंने different different look book create किया है। एंड I hope आप सबको भी ये मेरा जो आइडिया है वो पसंद आया होगा। एंड वीडियो अगर आपको थोड़ी भी पसंद आई है, थोड़ा भी आपने इस वीडियो को एंजॉय किया है, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक they के जाइएगा एंड फ्रेंड्स फैमिली सबके साथ शेयर कीजिएगा। एंड अगर आप मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मेरे चैनल पे नए हैं, तो मेक श्योर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।